एक आदमी को किसी ने एक गिफ्ट भेजा जिसमें खाना और एक जूस की बोतल थी। वो बहुत ही लालची था और नहीं चाहता था कि उसका खाना और जूस कोई और देखे, इसलिए उसने उस खाने और बोतल को कपड़े से ढक दिया और अपने नौकर को बुलाकर बोला कि इसे मेरे घर पे देकर आओ, लेकिन कपड़ा मत हटाना, इसमें पंछी कैद है, वो उड़ जाएगा और जहर की बोतल को भी हाथ मत लगाना। नौकर जानता था कि उसका मालिक बहुत लालची है। रास्ते में जाते वक्त नौकर सारा खाना खा गया और जूस भी पी गया, लेकिन जब मालिक को पता चला कि नौकर ने खाना नहीं पहुंचाया तो पूछने पर नौकर ने बताया कि मालिक, रास्ते में इतनी जोर से हवा चली कि कपड़ा उड़ गया और पंछी भी उड़ गया। ये सब आपको बताने के डर से मैं वो बोतल का जहर भी पी गया। अब बस मौत आने का इंतजार है। तो दोस्तों, हमें खुद को इतना भी समझदार नहीं समझना चाहिए, क्योंकि शेर को सवा शेर हमेशा मिलता है।